नमस्कार, क्लास 8 के लिए episode 8 advance school of math and science लेके आपको आया है। डेटा को कैसे हम लोग करते हैं हैंडलिंग, मींस कहने का सेंस कि पिक्टोग्राम से लेकर सब कैसे खींचेंगे। आइए हम लोग देखते हैं। लुकिंग द इंफॉर्मेशन, यहां कर रहा है कि runs made by batsman in the last 10 test match. 10 test match में फर्स्ट टेस्ट मैच में कितना बनाया, सेकंड में कितना बनाया, थर्ड में कितना बनाया, या कोई बॉलर कितना लिया, कोई स्टूडेंट का कितना मार्क्स आया यूनिट टेस्ट में, सारा चीज पिक्टोग्राम करके देखो। ये कार तुम लोग को दिख रहा है, जुलाई में कार कितना बिका ये तुम लोग को देखना है। अगर वन सैंपल में 100 कार है तो यहां पर ये 1 2 50, यहां पर देखो 1 2 3 300, 1 2 3 4 4। यहां पर how many cars were produce in the month of July, जुलाई में कितना, तो 250। In which month were maximum number of car purchase, इसमें 400 मैक्सिमम है। अगला प्रश्न सोचो क्या हो सकता है, मिनिमम पूछ सकता है, 250 हो गया। अब इसको बार ग्राफ में किसी चीज को दिखाना है। ये क्लास इंटरवल है, यहां पर क्लास इंटरवल में थोड़ी सी चेंज करने की जरूरत है, क्योंकि यहां पर 2003 से 2004 है, यहां पर एक कर्व थोड़ा सा लाइन बनेगा, उसके बाद ये स्ट्रेट लाइन लेगा। तो 2003 से 2004 में कितने हैं, 100। 2004 से 500 के बीच में कितने हैं, मिला दो ऐसे करके। 2005 से 2006 में, 2006 से 2007 में, 2007 से 2008 में। तो यहां पर बार ग्राफ मतलब सिंगल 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 दिखाते हैं। जैसे आप क्रिकेट देखते होंगे तो प्रत्येक ओवर में, ओवर के प्रत्येक गेंदे को दिखाया जाता है कि इसमें देखिए विकेट गिरा, इसमें छक्का लगा, इसमें चौका लगा, इसमें 2 रन बना, इसमें 1 रन बना, ये इसमें रन ही नहीं बना, डाउट हो गया। ये चीज जो है आपको वहां पर भी बार ग्राफ में दिखाया जाता है। तो बार ग्राफ ये सिंगल बार ग्राफ है, यहां पर अब तो देखो तुमको क्या मिल रहा है। What is the information given by the bar graph? Bar graph से तुम देख रहे हो कि 2003 से 2004 में क्या हुआ, number of student class 8 class का, तो वहां पर 100 बच्चे थे। 2004 से 5 में बढ़ोतरी दुगना हो गया, 200 हो गया। बड़ा अच्छा बात है यार। अब यहां पर इंक्रीज करेंगे स्टूडेंट का मैक्सिमम, आप देख रहे हैं कि पहले 100 बढ़ा, फिर 50 बढ़ा, फिर 50 बढ़ा, फिर 50 बढ़ा। बिल्कुल डबल ग्राफ की हम बात करेंगे तो डबल ग्राफ में तुम्हारे पास जो है दो सेशन का दिखाया जाएगा। यहां इंडिकेट कर दिया है 2005 से 2006, यहां इंडिकेट कर दिया है 2000 से 2007। ये math का स्टूडेंट स्थिति है कि नंबर जो पार पाया मैं जो है 2005 में 30 और अभी 60, बढ़ोतरी बहुत अच्छा है। सोशल साइंस की बात करेंगे 50 50 से 60, साइंस की बात करेंगे 50 से 60, इंग्लिश की बात करेंगे पहली स्थिति बढ़िया, फिर उसमें नीचे, और हिंदी में दोनों बराबर है। इस इंफॉर्मेशन को आपने देख लिया है। लेकिन तुमको अगर कोई कहे कि बार ग्राफ की आवश्यकता क्यों है, तो देखो पढ़ा लिखा इंसान तो पढ़ के समझ सकता है, लेकिन ना पढ़ा लिखा इंसान भी पेपर पढ़ सकता है, देख सकता है, ये देख के बता सकता है सबसे ज्यादा ये वाला है, इसके पढ़ने के लिए कोई दिक्कत नहीं है, और सबसे कम ये वाला है। इसीलिए आप तो देखोगे कि जो इलेक्शन का रिजल्ट निकलता है ये बार ग्राफ में दिखाया जाता है कि देखो बीजेपी का ये स्थिति, इसका ये स्थिति, इसका ये स्थिति, सब आदमी समझ सकते हैं। कभी कभी डबल करके भी दिखाया जाता है, डबल यहां पर हॉरिजॉन्टली है, डबल वर्टिकली भी हो सकता है। जैसे देखेंगे कि अभी यहां महागठबंधन की सरकार है, ये बार ग्राफ में होगा तो ये जदयू का है, इसके ऊपर राजद चढ़ जाएगा और राजद के ऊपर कांग्रेस चढ़ जाएगा, और चूंकि आईपीएफ भी साथ में है, ये देखिए अभी महागठबंधन में कितनी की सरकार है, 1 2 3 4 5, तब पहुंचा हुआ है वहां तक। तो ऐसे भी स्थिति आ सकता है। तो ये डबल नहीं, 1 2 3 4, 4 बार ग्राफ, 4 टाइम्स ये दिखाया गया है। इधर हम राजद की पार्टी में देखेंगे तो राजद की पार्टी में भी अभी आप देखेंगे कि यहां बीजेपी है, रामविलास पासवान जी की दो पार्टी, इस टाइप से अभी वस्तु स्थिति है। तो हम समझते हैं कि देख के कोई भी आदमी समझ सकता है, क्योंकि अब जो है किसी एक पार्टी का होने वाला नहीं है, सिंगल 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 होने वाला नहीं है।
नंबर ऑफ जुलाई में कितना किना, एक हजार, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, दो हजार, पच्चीस सौ। ये चिल्ड्रन का है, आराम से बनाते हुए चल जाएंगे। अगर हम ऑर्गेनाइज डाटा के बात करें तो सबसे पहले रॉ डेटा के बारे में हम बात करेंगे। जो चीज हम लोग एस्टिमेट करते हैं, जो चीज हम लोग लिखते नहीं है, ऐसे सोचते हैं कि मैं ऐसे करूंगा तो ऐसे हो जाएगा, वो हमारा रॉ डाटा है। और जब उसको ऑर्गेनाइज फॉर्म में कर देंगे और कोई इसको जो है कहेगा कि इसका मैं जिम्मा लेता हूं, तो वह प्राइमरी डेटा होगा, और किसी और ने जिम्मा ले लिया तो वह सेकेंडरी डेटा होगा। जैसे इसको ऐसे समझो, तुम लोग एट क्लास के बच्चे हो, अभी फर्स्ट जनवरी आ रहा है, तुम लोग बहुत अच्छा सोच रहा होगा कि मैं कपड़ा लूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, ये तुम्हारा रफ आइडिया है, this is the raw data हुआ। लेकिन अगर अब मम्मी पापा में देखना पड़ेगा कि कौन गरम दल के हैं, कौन नरम दल के हैं। अगर आपके पापा गरम दल के हैं, मम्मी नरम दल के हैं, तो तुम मम्मी को बोलो हमको फर्स्ट जनवरी आ रहा है, हमको चाहिए, तो मम्मी फिर आपसे पापा से पेश करेंगे कि राम कह रहा था कि हमको चाहिए शर्ट पैंट नया। ये मम्मी जो तुमको यह बात पापा को बोले, ये सेकेंडरी डाटा है, और तुम डायरेक्ट अगर पापा को बोलता प्राइमरी डेटा है। जो रफ आइडिया किया और रॉ डेटा है। यानी डेटा तीन टाइप का होता है, एक रॉ डेटा, प्राइमरी डेटा और सेकेंडरी डेटा होता है। रॉ डेटा आप लोग समझ गए, प्राइमरी डेटा सेकेंडरी डेटा भी समझ गए। जैसे अभी तुम लोग ने एग्जाम दिया है, कॉपी जो चेक हुआ ये अभी रॉ है। अगर सब नंबर सबका कुछ कुछ फेल हो जाए तो सबको दो दो नंबर दे दो यार। और जो कॉपी चेक किया वही तुमको कॉपी दिखाया, ये प्राइमरी डेटा है। कॉपी कोई और चेक किया और कॉपी और कोई दिखाया, वह सेकेंडरी डेटा है। यानी डेटा के बारे में आप लोग जान चुके हैं बहुत अच्छे से। अब यहां पर जरूरत पड़ता है टैली मार्क्स का। आर्ट्स पेपर में पांच दो सात कैंडिडेट, मैथमेटिक्स में पांच कैंडिडेट, साइंस में छह कैंडिडेट, इंग्लिश में चार कैंडिडेट, और इसको नंबर में जब कन्वर्ट कर दोगे तो फ्रीक्वेंसी कहलाता है। फ्रीक्वेंसी की डिस्ट्रीब्यूशन आप लोग समझ गए हैं। अब हम ग्रुपिंग डेटा करेंगे तो डेटा को ग्रुप बनाना पड़ता है, तो देखना पड़ेगा लोअर लिमिट अपर लिमिट। तो इसके लिए इंटरवल की जरूरत पड़ती है, और इंटरवल दो टाइप का होता है, एक ओवरलैपिंग होता है और दूसरा नॉन ओवरलैपिंग होता है। ओवरलैपिंग 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, यहां 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60 और ये 60 से 70, ये ओवरलैपिंग हुआ। नॉन ओवरलैपिंग में 0 से 9, 10 से 19, 20 से 29, 30 से 39, 40 से 49, 50 से 59। यहां नॉन ओवरलैपिंग में हो गया। अब यहां पर एक प्रश्न आएगा दोस्तों कि नॉन ओवरलैपिंग को ओवरलैपिंग में कैसे करते हैं, तो लोअर लिमिट में गैप बाय 2 घटाते हैं और अपर लिमिट में गैप बाय 2 जोड़ते हैं। और चूंकि यहां पर गैप 1 का है इसलिए हाफ जोड़ेंगे और हाफ घटाएंगे। लेकिन यहां पर गैप को मैं चेंज कर दूं, 0 से 5 और यहां पर 10 से 15 कर दूं, 20 से 25 कर दूं और 30 से 35 कर दूं, 40 से 45 कर दूं, तो यहां गैप 5 का हो गया, यानी 2.5 घटाते हैं और 2.5 जोड़ते हैं, यानी गैप बाय 2 घटाते हैं और गैप बाय 2 जोड़ते हैं। यह बात तुमको करने आ गया है। यहां पर हम लोग अपर लिमिट लोअर लिमिट की बात कर रहे थे और ये वाला जो हुआ इसको क्लास साइज कहते हैं। क्लास साइज इक्वल टू जो फॉर्मूला होता है upper limit minus lower limit. लेकिन अगर नॉन ओवरलैपिंग में रहेगा तो upper limit minus lower limit plus 1 हो जाएगा। यह बात तुम लोग को अच्छे ढंग से आना चाहिए मेरे दोस्तों। करने आ गया है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अब हम लोग देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या हो सकता है। क्लास इंटरवल का साइज पूछ रहा है मेरे दोस्तों 25। हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी पूछ रहा है, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी 140। अगला लोएस्ट फ्रीक्वेंसी पूछेगा 12 टू 20 और अपर लिमिट और लोअर लिमिट है 250। This is the lower limit, this is the upper limit. Two class ऐसा जो सेम फ्रीक्वेंसी देता है, तो सेम फ्रीक्वेंसी देने वाला पचपन पचपन, पचपन से पचपन तक। अगला हमारा बार ग्राफ का डिस्कशन हम लोग करेंगे, बार ग्राफ का डिस्कशन करेंगे मेरे दोस्तों। तो यहां पर ये 0 से 10 में 2 की फ्रीक्वेंसी है जो दिखाई गई है। 10 से 20 के 10, 20 से 30 में 21, 30 से 40 के बीच में 19, 40 से 50 में 7, 50 से 60 में 1। यह बार ग्राफ सब लोग को बनाने आ गया होगा दोस्तों, आ गया होगा दोस्तों, बार ग्राफ भी बनाने आ गया है। अब ये बार ग्राफ जो है यहां पर तुमको आराम से बनते चल जाएगा, कोई दिक्कत तकलीफ। यहां पर ब्रोकन लाइन कब होता है? यहां 20 से 25 है, यहां पर देखो ब्रोकन लाइन दिया हुआ है। क्यों दिया हुआ है समझते? 0 से 20 जाने में टाइम लगेगा तो हम ब्रोकन लाइन कर देते हैं, तो तुम्हारे पास काम हो जाएगा, हो जाएगा मेरे दोस्तों। अब यहां तक तुमको करने में कोई तरह का दिक्कत नहीं है।
अगला क्वेश्चन को भी करने में दिक्कत नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। हिस्टोग्राम जो है अब आपको बनाने आ गया है। आइए एक्सरसाइज को करते हैं। For which of the these would be histogram show the data, the number of letter at different area, postman bag. अगला था height of competition in athletics meets, आपको 7 से 7 पीएम तक जो स्टेशन पर की बात है पैसेंजर का, उसकी आपको बनाना है। अगला यहाँ पर मैन है, वुमेन है, बॉयज है, गर्ल्स है, ये टहलने वाली बात है, कितने लोग टहल रहे हैं। मैन की फ्रीक्वेंसी अलग निकाल दीजिए, वुमेन का अलग निकाल दीजिए, गर्ल्स का अलग निकाल दीजिए, बॉय को अलग निकाल दीजिए, उसके बाद दिखा दीजिए। अगला क्वेश्चन है कि the weekly wage 30 worker in the factory, ये दिया हुआ है, उसको कर दीजिए। अगला हमारा हिस्टोग्राम कह रहा है क्वेश्चन नंबर 3 का, आराम से बना सकते हैं। 5 नंबर भी क्वेश्चन बना सकते हैं। अब तुम्हारे पास हो गया। अगला हमारा सर्कल ग्राफ है, या इसको हम पाई चार्ट बोलते हैं। तो यहाँ पर पाई चार्ट कैसे हम बनाते हैं ये बात को जानना जरूरी है। तो आइए हम लोग देखते हैं कि एक मनुष्य डेली लाइफ में कैसे करता है। तो सबसे पहले सोने वाला बात लिखिए, क्योंकि मनुष्य को सोना बहुत जरूरी है। स्लीप 8 घंटा कर रहा है, स्कूल 6 घंटा कर रहा है, प्ले 3 घंटा कर रहा है, अदर 3 आवर कर रहा है, होमवर्क 4 आवर कर रहा है। यहां पर टोटल अगर आप जोड़ देंगे आठ सौ चौदह, तीन सत्रह, बीस, चार चौबीस, चौबीस घंटा हो गया। यह फ्रीक्वेंसी हुआ। फ्रीक्वेंसी के बाद रिलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, रिलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, फ्रीक्वेंसी बाई टोटल होता है, यानी आठ by twenty four, six by twenty four, three by twenty four, फिर three by four, twenty four. यह रिलेटिव फ्रीक्वेंसी कहलाता है। जब एंगुलर एंगल निकालना रहेगा तो यहां पर 360 से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो eight by twenty four into three sixty, यह कट गया पंद्रह बार में, तो पंद्रह आठे बीसा से एक सौ बीस डिग्री। यहां पर छह बाई ट्वेंटी फोर गुने तीन सौ साठ, पंद्रह छह का नब्बे, तीन बटे चौबीस इंटू तीन सौ साठ, पैंतालीस डिग्री, तीन बटे चौबीस इंटू तीन सौ साठ, फिर पैंतालीस डिग्री, और चार बटे चौबीस गुने तीन सौ साठ, पंद्रह चौको साठ डिग्री। यह आपको बन चुका है। अब प्रोटेक्टर उठाइएगा, पहले एक सर्कल खींच लीजिएगा और प्रोटेक्टर में पहला 120 डिग्री का एंगल बनाइए और दिखा दीजिए हम सोते हैं। स्लीपिंग, थोड़ा कलर अपने अनुसार कर दीजिए, सोने वाला में थोड़ा ब्लैक कर दीजिए। स्कूल जाइए व्हाइट कर लीजिए। स्कूल में 90 डिग्री है और खेलने वाला ये है प्ले, यह 45 डिग्री है, ये भी वाला 45 डिग्री है अदर में, और होमवर्क जो आप कर रहे हैं ये 60 डिग्री पर है। ये पाई चार्ट दिखाने आ गया। इसी ढंग से यहां पर भी पाई चार्ट देख के देख सकते हैं कि 15 से 60 ईयर वाला 50,000 कमाने वाले लोग 180 डिग्री पर हैं। ये वाला देखो 30 है, 20 है, तो यहां पर 180 को 5 हिस्सा में बांटा गया तो 36। ये वाला एंगल 108 डिग्री है, ये वाला एंगल 72 डिग्री है। तो ये सब तुमको करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। आपकी ये फ्रीक्वेंसी दी हुई रहती है, रिलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाल देते हैं और एंगुलर एंगल कर देते हैं, आपका काम हो जाएगा। यहां पर 50% बॉयज है, 50% गर्ल्स है, यहाँ 40 40 20 है, आप देख सकते हैं। 15 तरफ घृणा करने वाला है मैथमेटिक्स से, लेकिन यहां पर यह भी तो सोचिए कि आपको 85% प्रेम करने वाला भी है। इसी ढंग से आपको यहां पर देखना होगा। इंटरटेनमेंट करने के लिए 50%, न्यूज पढ़ने के लिए पंद्रह, पंद्रह, पच्चीस परसेंट, खेलने वाला 10% इंफॉर्मेशन वाला। इसी ढंग से आपको किसी ढंग से करना बनेगा। चॉकलेट में भी देख लीजिए 50%, 25%, 25%।
अगला तुम्हारे पास यह फ्रैक्शनल वाला हम बात बता दिए थे, इसको 360 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एंगल निकल जाएगा और ये पाई चार्ट खींचने आ गया है। इसी चीज को हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी, ए वाला फ्रीक्वेंसी हो गया, यहां रिलेटिव फ्रीक्वेंसी कर देंगे और यहां पर ये एंगुलर एंगल कहलाता है। तो आपको पाई चार्ट भी समझने में किसी को भी दिक्कत, जवाब होगा नहीं सर। अरे हमारे रहते हुए आपको दिखते नहीं होगा। यहां पर देखिए ऑर्डिनरी बेड और ये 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 है तो टोटल 720 हो गया। और ऑर्डिनरी ब्रेड की हम बात करेंगे तो 320 बटे 720 यानी चार बटे नौ, ये हमारा रिलेटिव फ्रिक्वेंसी, इसको हम फ्रिक्वेंसी बोलते हैं, इसको हम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी बोलते हैं। और ये वाला एंगुलर एंगल होता है जिसको हम सेंट्रल एंगल बोलते हैं। अब आराम से केक का पोजीशन दिखा देंगे। तो दिखाने में किसी स्टूडेंट को कोई दिक्कत? अभी हम लोग ए ही वाला दिखाए थे या ए वाला को भी दिखाना हम लोग कहें तो आराम से दिखा सकते हैं। सबको जोड़ देंगे, इसको बटे में भाग दे देंगे। इसी ढंग से यहाँ फ्रिक्वेंसी है, यहाँ पर रिलेटिव फ्रिक्वेंसी कर देंगे तो ये हमारा तीस बटे सत्तर, पचास, एक सौ बीस, तीस बटे एक सौ बीस, चालीस बटे एक सौ बीस, पच्चीस बटे एक सौ बीस और फिर पच्चीस बटे एक सौ बीस। यह बात क्लियर हो गया। अब हमारा 75 से 100 के बीच में हम बात करेंगे इसी ढंग से, तो ये हमारा रिलेटिव फ्रिक्वेंसी, अब इसको हंड्रेड, अ, तीन सौ साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका एंगुलर एंगल निकल जाएगा। तो ये इस ढंग से आप थिंकिंग करते रहें। एक्सरसाइज बनाने की अगर हम बात करें तो एक्सरसाइज बनाने में किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत नहीं है। एक survey was made find out the type the music that content group, यहाँ पर 20%, 10%, 30%, 40% है, इसको आराम से दिखाया जा सकता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें कोई प्रॉब्लम में अगला हम बात करेंगे कि यहाँ वोट दिया है 90, 120, 150, यहाँ पर तुम्हारे पास रिलेटिव फ्रिक्वेंसी निकाल दोगे तो ये 90, 120 इसको करके आराम से दिखाया जा सकता है। अब अगला प्रश्न हमारे पास ये 36 है, तो यहाँ अठारह बटे छत्तीस, नौ बटे छत्तीस, छह बटे छत्तीस और तीन बटे छत्तीस, यह बात हो जाएगा। उसके बाद हम 360 से मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारा डायग्राम बन जाएगा। इसी ढंग से 4 नंबर का भी डायग्राम बन जाएगा। सेंट्रल एंगल का ही है, एंगुलर एंगल का ही है, बात दोनों सेम होता है। तो यहां तक तुम्हारे पास हो गया है। तो आज तुम्हारे पास स्टैटिक्स वाले पार्ट को हम लोग कर लिए हैं। अगले क्लास में इसकी हम प्रोबेबिलिटी के बारे में बात करेंगे, वो आपका 15 एपिसोड में आएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।